कि नमस्कार कि आज हम आपको बताने जा रहा है कि चूडियों में लाग कैसे भरी जाती है कि यह लाग भरने से चूडियों में मजबूती आ जाती है और सुन्दर भी लगते हैं कि पत्ता इसका उपर का जो है वह दखता नहीं है कि वैसे बगर लाग की चूड़ी जल्दी तूड़ जाती है और यह जिग्यासा हमेशा रहे है लोगों की कि यह लाग कैसे भरी जाती है इसके लिए आज हम आपको सामने लाग भर कर दिखा रहे हैं यह लाग की जो राड है यह आती है और इसको हलका गरम करके इसमें इस तरह से भर भर दी जाती है इसको ऐसे बरनी है ना तो यह उपर निकले और ना ही ज्यादा नीची रहे हमें इसके लेविल को बनाते हुए भरनी होती है यह आप देख रहे हैं इस तरीके से भर रहे हैं इसमें आच बहुत ही हलकी देनी है अगर आप इसको ज्यादा आच देंगे तो यह चूड़ी काली हो जाएंगी और लाख इसकी जो है वो ज्यादा मुलायम हो जाने बज़े से जल जाती है देहिए यह आपकी पूरी भर गड़ी है ऐसे ही हम इसको दूसरी चूड़ी को इस तरीके से हलका गरम किया और इसमें रख ली और इसको इंगली की सहता से दबाते हैं चल जाएगा कोई भी इसकी आपको नहीं बताएगा कि इस कैसे भरी जाती है हम आपको सामने भर कर दिखा रहे हैं यह दिखांज हैं इसे भरना बहुत ही आसान है, बस साबधानी यह है कि इसकी यह रॉड है यह ज्यादा गरम ना हो, ज्यादा गरम होने से चूड़ी का रंग भी खराब हो सकता है और हाथ में चिपकने का भी डर रहता है, यह लाक जो है यह राजिस्थान से आती है और भरने के लिए हर सहर मे हर जगय में, हर कस्वे में भरी जाती हैं और अधिक तर जितनी भी चूड़ीrent हिलकी जो होती है, उन में तो अब आव से ही भरी जाती है, क्योंकि बगहर उसके चूड़ी जदा दिन चल नहीं पाती है अधिकतार तूटने लगती है और इससे यह सपोर्ट मिल जाता है इसकी बज़े से चूड़ी तूटती नहीं है आप उन्हें देखा कोई कारीगरी नहीं है बहुत यह आसानी से भर रही है अगर यह वीडियो मेरी आपको अच्छी लगी है और आप चाहते हैं कि ऐसी ही हम आपको जानकारी वाली वीडियो देते रहें इसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना होगा और लाइक करना होगा है और साथ में इसकी वेल आइकेन वाली गंटी का बटन भी दबा दें जिससे मेरी अगली कोई वीडियो आपके लिए जरूरी हो जानकारी वाली हो वो आपको आसानी से नोटिविकेशन आपको मिल सके हमारा चैनल आर जेवी गोपाल गुरू के नाम से है आपका सयोग बना रहे हम आपको अच्छी जानकारी वाली वीडियो देते रहेंगे मेरा चैनल सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया है तो अवस्य कर लें यह हमने आपके सामने चारू चूड़ी हैं यह कंप्लीट कर लें यह देखिए इस चार चूड़ी इन्वेसम में लाक रेडी है और चूड़ी का रंगी बुल्कूल वैसे है जैसे थी कोई इसमें फरक नहीं आया आज के लिए बस इतना ही अब मिलेंगे अगली वीडियो में नमस्कार